ओम हरि ओम ओम सर्वमांगल शिवे सर्वासाधिके शरण्ये के गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय सिया राम। साथियों नमस्कार। साथियों, Astrologer J.k Rai का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। साथियों, यदि आप हमारे चैनल पर प्रथम बार उपस्थित हुए हैं तो हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल बेल आइकन घंटी प्रेस कर लें, जिससे आपको नई नई बातें समय से पता चलती रहें, आप उनसे अवगत होते रहें। तो साथियों, इस कुंडली में, अरे, इस, आ, कुंडली बनाते बाद कुंडली की याद आ जाती है। इस वीडियो में आपको मैं गोचर ग्रहों के गोचर भ्रमण के विषय में आपको मैं कई बार जानकारी दे चुका हूं कि एक निश्चित अंतराल के बाद सभी ग्रह अपने अपने राशियों छोड़कर अगली राशि में प्रवेश करते रहते हैं और उसके हिसाब से तमाम जो हमारे बारह राशियां हैं उनके जो जातक हैं उन पर शुभ अशुभ प्रभाव पड़ते रहते हैं। तो साथियों, इन प्रभावों को जान करके समय से हम उस, उनका उपचार कर लें, रोकथाम के उपाय कर लें, यही यह वीडियो इत्यादि देखने का उद्देश्य होता है। तो आपको मैं बुध राशि, बुध जो ग्रह हैं, ये दिनांक 26 नवंबर 2023 और तदनुसार ये जो कार्तिक मास का शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि दिन रविवार को रात्रि नौ बजकर अड़तालीस मिनट पर, यह काशी के मान के हिसाब से आपको बता रहा हूँ मैं, काशी के मान के हिसाब से नौ बजकर अड़तालीस मिनट पर बुध ग्रह जो है धनु राशि में प्रवेश करेंगे। और धनु राशि में प्रवेश करने की वजह से किन लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आइए आपको बताते हैं। तो सर्वप्रथम आपको मेष राशि आती है। तो साथियों, मेष राशि जानते हैं कि मेष राशि के स्वामी ग्रह मंगल होते हैं। तो मेष राशि वालों के लिए यह जो समय आने वाला है 26 नवंबर से, थोड़ा परेशानी का होगा। कामों में विघ्न बाधाएं उपस्थित हो सकती हैं, यात्रा में असुविधा हो सकती है, मन में एक प्रकार का खेद उत्पन्न होता रहेगा कि मैंने यह गलत काम कर दिया जो है। धन और सम्मान की हानि हो सकती है, संबंधियों भाइयों से वैमनस्य हो सकता है और आप एक दूसरे की धर्म में अथवा व्यक्ति में एक कमी ढूंढने का प्रयास करते रहेंगे। तो इस तरह से मन में एक, एक आपका बेचैनी जैसी बनती रहेगी जो है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए आपको जो है, सर्वप्रथम यदि आप मन से ज़्यादा परेशान हैं तो ओम, ओम चंद्रमा रात रात्रि में यदि चंद्रमा जब तक दिखाई पड़ेंगे तो जैसे कि अब परिवार हो जाएगा तो थोड़ी देर के बाद, देर के बाद चंद्रमा दिखाई पड़ेंगे। तो इस तरह से चंद्रमा जब आपको दृष्टिगोचर हों तो चंद्रमा को देख करके ओम सोम सोमाय नमः कह के प्रणाम करें। और अगर चंद्रमा नहीं भी दिखाई पड़ते हैं तब भी आप ओम सोम सोमाय नमः का जाप करेंगे, मन में पढ़ते रहेंगे, उठते बैठते चलते रहेंगे, बैठ के जप करेंगे, तो इससे आपके मन में शांति मिलेगी और मन में धैर्य धारण होगा। अब आते हैं साथियों वृष राशि पर। तो वृष राशि के स्वामी ग्रह शुक्र होते हैं, जैसा कि आप जानते हैं।
तो इसमें साथियों वृष राशि वालों के लिए यह समय अनुकूल आने वाला है। आपको धन का आगमन होगा और यदि आपके यहाँ बच्चा होने वाला है तो पुत्र सुख की प्राप्ति होने वाली है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होने वाली है और आपकी आर्थिक स्थिति एक सुदृढ़ स्थिति में पहुँचने वाली है। बुध ग्रह का जो गोचर भ्रमण हो रहा है वृष राशि, वो धनु राशि पर, इसमें आपको वृष राशि वालों के लिए यह विशेष फायदेमंद का समय आ रहा है। तो प्रसन्न होइए, प्रसन्नचित रहिए और इस अच्छे समय को गेन करिए ताकि आप और प्रगति कर सकें। अब साथियों आएंगे आपको मिथुन राशि पर। तो मिथुन राशि के स्वामी ग्रह जो होते हैं बुध होते हैं और बुध कहाँ जा रहे हैं? धनु राशि पर जा रहे हैं। तो शरीर में कुछ पीड़ा होने का योग बनेगा, स्त्री आदि से विवाद हो सकता है, संबंधियों से अनबन हो सकती है और गवर्नमेंट ऑफिसों की वजह से कुछ कुछ व्यवहार विरोध हो सकता है, यात्रा में सुविधा हो सकती है, यात्रा में कष्ट हो सकता है और धन का अपव्यय हो सकता है। तो साथियों यह बुध राशि, बुध ग्रह जो है यह आपके जो जैसे हमने बताया कि मिथुन राशि पर संचार कर रहे हैं, आपकी मिथुन राशि है और मिथुन राशि के बुध ग्रह जो है धनु राशि पर संचार कर रहे हैं। तो धनु के स्वामी बृहस्पति ग्रह पर आने की वजह से गोचर भ्रमण में बुध आपको शुभ फल दे रहे हैं। तो आपके लिए क्या करना चाहिए, आपको ओम ब्रांग ब्रींग ब्रौंग सह बुधाय नमः इस मंत्र का आप जाप करें, प्रतिदिन एक माला करें। यदि आपको ज़्यादा कष्ट ज़्यादा है, कोई परेशानी ज़्यादा है, तो बुध ग्रह के जो जप संख्या पूरी, पूरी होती है नौ हज़ार की, नौ हज़ार का जप, नौ सौ का हवन, नब्बे का तर्पण, नौ का मार्जन, एक ब्राह्मण भोज, इस एक प्रक्रिया पूरी करेंगे तो आपके लिए जो समस्या है यह में सुधार होगा, अच्छा रहेगा। अब साथियों आएंगे कर्क राशि पर। तो कर्क राशि वालों के लिए यह समय भी बहुत अच्छा होने वाला है। आपको धन मिलने वाला है और सुख मिलने वाला है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त हो सकती है, शारीरिक मानसिक सुख प्राप्त हो सकता है। तो साथियों ये जो हमने बताया कि धन प्राप्त होने वाला है, तो आप कोई उद्योग करेंगे उस उद्योग में विशेष लाभ होने की संभावना आप, आप ये ग्रहों की स्थिति से बनने लगेगी। इसलिए आप इसमें कोई अच्छा उपाय करें, कि अच्छा धाम कंधा, काम धंधा करें और उद्योग धंधे के हिसाब से या कोई किसी अर्निंग के हिसाब से जो कोई काम करे उसमें जल्दी आपको विशेष सफलता प्राप्त होगी। तो ये कर्क राशि वालों के लिए भी अच्छा समय चल रहा है। अब साथियों आएंगे सिंह राशि पर। तो सिंह राशि के स्वामी जानते हैं कि आप सूर्य भगवान होते हैं, तो इनके लिए क्या होगा, मानसिक पीड़ा हो सकती है, योजना जो आप बनाएंगे उसमें असफलता प्राप्त हो सकती है और आर्थिक क्षेत्र में परेशानी हो सकती है और अन्य स्त्रियों से प्रेम संबंध बन सकते हैं, परंतु असफल प्रेम संबंध बनेंगे, इसमें आपका धन व्यय होगा। इसलिए आपको मैं पहले सचेत कर रहा हूँ कि पराई स्त्रियों की तरफ से थोड़ा आप दूर रहें। अगर आपका इसमें कोई इस तरह कोई आपका कोई लगाव किसी से है तो उससे थोड़ा दिन परहेज करें, अन्यथा आपका धन का शोषण हो जाएगा। तो इसमें आप बचने के लिए, अपने अच्छे उपाय करने के लिए, ताकि आपका समय ठीक रहे, इसलिए आपको सूर्य भगवान की उपासना करनी चाहिए अपने राशि का, और ओम घृणि सूर्याय नमः कहते हुए आप उनको प्रणाम करें। आपको जब यदि आप जल्दी सुबह जग जाते हैं तो सूर्य भगवान को अर्घ दें, उनको प्रणाम करें, इससे आपका कल्याण होगा, आपकी परेशानियों में कमी आएगी। और जैसे हमने कि यदि आप इसी बहुमंजिल इमारत रहते हैं, सूर्य भगवान को नहीं देख पाते हैं, दर्शन नहीं हो पाते हैं, जल नहीं दे सकते हैं, तो सूर्य के जो बारह नाम हमने कई बार आपको बताए हैं, ओम मित्राय नमः, रवये नमः, सूर्याय नमः, भानवे नमः, खगाय नमः, पुष्णे नमः, हिरण्यगर्भाय नमः, मरीचिने नमः, आदित्याय नमः, अर्काय नमः, सवित्रे नमः, ओम भास्कराय नमो नमः, ओम घृणे सूर्याय नमः। ये बारह नाम के बाद हमने घृणे सूर्याय नमः बोला। इस, इत, ये बोलेंगे तो अभी आपका कल्याण होगा। अब आते साथियों कन्या राशि पर। कन्या राशि वालों की तो बल्ले बल्ले होने वाली है। कन्या राशि के साथ ये साथ ये जो स्वामी होते हैं वो भी बुध ग्रह होते हैं, तो धन की प्राप्ति विशेष होने वाली है। माता को सुख प्राप्त होगा, जमीन जायदाद वाहन सुख में वृद्धि होने वाली है, सब कुछ अच्छा होने वाला है। उच्च पदस्थ लोगों से मुलाकात होगी, उनसे भी और आपको सपोर्ट की वजह से आपको और धन की प्राप्ति होगी जो है। तो कन्या राशि वालों के यह समय बहुत ही उत्तम रहेगा। मैं आशा करूंगा कि इस जानकारी को जान करके आप पहले से अपना कोई नया कोई प्लानिंग बनाएंगे जिससे कि आपको विशेष धन की प्राप्ति हो, धन आने के और रास्ते आपके बने जो हैं। तो साथियों अब आएंगे तुला राशि पर। तुला राशि वालों के लिए यह समय ठीक नहीं रहेगा। मन में आपका भय बना रह सकता है, साहस में कमी हो सकती है, स्वजनों से झगड़ा फसाद हो सकता है। मतलब आपको एक मन में डर जैसा बना रहेगा कि पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, परेशानी अनुभव करते रहेंगे। तो इसलिए आपको ये तुला राशि वालों के लिए जो सबसे अच्छा उपाय रहेगा कि आप माता भगवती की पूजा करें। जिसे माता भगवती पूजा करेंगे, लक्ष्मी सब उनके रूप है, महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती सब एक ही रूप हैं। तो यदि महालक्ष्मी महालक्ष्मी जी की पूजा करते हैं तो शुक्र में के आ, कुछ आपको सपोर्ट मिलेगा, मन में एक उत्साह बनेगा। और यदि मन में ज़्यादा भय प्राप्त हो रहा है तो मन को एकाग्र करने के लिए ओम सोम सोमाय नमः पढ़ें और माता दुर्गा जी का पूजा करें, काली जी की पूजा करें, लक्ष्मी जी की पूजा करें। इसमें विशेष लक्ष्मी की पूजा उपाय विशेष कारगर सिद्ध होती है। और यदि आप किसी अन्य संप्रदाय से हैं, पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए आपको क्या चाहिए कि गेहूं के आटे को देसी घी में भून करके थोड़ा सा और पिसी हुई चीनी मिला करके जहाँ चींटियाँ होती हैं वहाँ पर आप छिड़क दें, इससे आपका कल्याण होगा, इससे आपको आप कमी आएगी। और एक रोटी आप गाय के लिए निकालें, पहली रोटी, तो और अच्छा रहेगा आपके लिए। तो साथियों अब आएंगे वृश्चिक राशि पर।
तो वृश्चिक राशि वालों के समय बहुत अच्छा रहेगा, धन की प्राप्ति होगी, परिवार में सुख का वातावरण रहेगा, विद्या में उन्नति होगी और संबंधियों से भी आपको धन की प्राप्ति होगी। इस तरह वृश्चिक राशि वालों के लिए यह समय अनुकूल होने वाला है। अब आते हैं साथियों धनु राशि पर, जिस पर स्वयं बुध का गोचर होने वाला है। तो इसमें आपका समय चुगलखोरी भी ज़्यादा व्यतीत हो सकता है, एक दूसरे की छिद्रान्वेषण करने में आपका समय व्यतीत होगा। छोटे मोटे झगड़ों के कारण धन का हानि हो सकती है। यात्रा में चलते समय आपका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। तो आपको थोड़ा इसमें बच कर रहना चाहिए, विशेष अनावश्यक यात्रा न करें और अपने को संभाल कर रखें। और इसके लिए आपको जैसे बुद्धिया विद्या बुद्धि के जो कारक होते हैं वह आपके बुध ग्रह भी होते हैं, तो आप बुध ग्रह की उपासना करें तो आपको अच्छा रहेगा। और यदि बुध ग्रह की हमने बताया कि ओम ब्रांग ब्रिंग ब्रौंग सब बुधाय नमः का जाप करते रहें, इसके लिए आपको अच्छा रहेगा। और अगर आप स्वास्थ्य भी खराब हो रहा है तो आप हनुमान जी का दर्शन करें और हनुमान जी की पूजा करें, इसलिए आपको अच्छा रहेगा। अब साथियों आएंगे धनु राशि पर। तो धनु राशि के लिए थोड़ा समय कुछ ठीक नहीं रह सकता है और इस इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना चाहिए कि ओम ग्रांग ग्रींग ग्रौंग सा गुरुवे नमः के बृहस्पति मंत्र का जाप करें, ताकि आपकी आ, ये आपकी राशि स्वामी बलवान होंगे तो आपको आपको सुख प्रदान प्रदान करेंगे और आपकी परेशानियों से आपको निजात दिलाएंगे। अब आएंगे साथियों आपके मकर राशि पर। तो मकर राशि के जो स्वामी होंगे ये आते हैं शनिदेव महाराज होते हैं। शनिदेव की साढ़े साती भी चल रही है, आप जानते हैं। तो धन और सुख की हानि हो सकती है, चित्त में मन संताप हो सकता है, भोजन में अरुचि पैदा हो सकती है, झगड़े के कारण धन हानि हो सकती है और शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा। तो इसमें साथियों एक तो करेला, दूसरे नीम चढ़ा। तो मकर राशि साढ़े साती भी चल रही है, अब बुध का गोचर भी खराब हो रहा है, तो आपको शनि देव शरण में जाना चाहिए। शनिदेव आपका कल्याण करेंगे। तो ओम प्रांग प्रींग प्रौंग सह शनि नमः का मंत्र मंत्र का जाप करें, अपने राशि स्वामी को मजबूत करें, शनि भगवान का दर्शन करें, शनिवार को तेल चढ़ावें, इससे आपका कल्याण होगा। अब साथियों आएंगे कुंभ राशि पर। तो कुंभ राशि के जो साथी वो भी शनिदेव ही होते हैं। तो इसमें उत्तम स्वास्थ्य प्राप्त होने की संभावना बन रही है, लोगों से अच्छे मेल मिलाप होंगे, आमदनी के कई स्रोत बन सकते हैं। तो इसमें शुभ कार्यों में करने की प्रवृत्ति बनेगी। तो आपको चाहिए कि आप इस समय को गेन करें और आने वाली परेशानियों से आपको भगवान अपने आप मुक्ति दे रहे हैं, तो आप अच्छे सब कर्म करें, बुरे कर्म की तरफ अपना ध्यान न ले जाएं, तो इससे आपका कल्याण होगा। कल्याण बुध अपने आप कर रहे हैं, शनिदेव भी आपका कल्याण कर रहे हैं। तो यह यह गोचर भ्रमण बुध का धनु राशि पर कुंभ राशि वालों के लिए भी अच्छा फल देने वाला है। अब साथियों आएंगे मीन राशि पर। मीन राशि के स्वामी जैसे आप जानते हैं कि वो बृहस्पति देव होते हैं, तो बृहस्पति और देव और बुध देव मिलकर दोनों विशेष आपकी कृपा करने वाले हैं। किसी नए पद की प्राप्ति हो सकती है। यदि बेरोजगार हैं तो नौकरी मिल सकती है, बेरोजगार में हैं तो आपका प्रमोशन हो सकता है और मानसिक और शारीरिक सुख सब प्राप्त होने वाला है। आ, आपके जो विरोधी होंगे अपने आप आपसे परास्त रहेंगे और आप इस इसमें आप यदि सर में सामाजिक सेवा में हैं तो आपसे जनहित के कार्य भी होंगे, समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। इस तरह से मीन राशि वालों के लिए भी ऐसे बहुत ही अनुकूल है। तो साथियों, इस प्रकार मैंने आपको बुध का मूल नक्षत्र पर धनु राशि पर गोचर जो 26 नवंबर से हो रहा है, इसमें मैंने आपको मेष से लेकर मीन तक के राशियों के जातकों के लिए शुभ अशुभ फल बताया, अशुभ फल के उपाय करने के लिए उपाय भी आपको बताया। अच्छा है कि आप इससे अवगत होंगे, अवगत होकर के आप अपना भला करेंगे और अपना कल्याण करेंगे। तो यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इस तरह से हमारी बताई बताई गई बातें समय से पता चलती रहे, आप उनसे अवगत होते रहें, आपका अपना कल्याण करते रहें। आपने हमारे वीडियो को शुरू से अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में नए विषय पर, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने आपको बहुत बहुत धन्यवाद।